नमस्ते फ्रॉम नेपाल। तो ये मेरा नेपाल में तीसरा दिन है और कल भी रात को बारिश हुई थी, काफ़ी अच्छा वेदर है, बहुत ही अच्छा नींद आया और इसलिए आज भी मैं देर से ही उठा हूँ। और अभी टाइम हो रहा है आपके नौ बज के थर्टी फाइव मिनट, मतलब नौ बजकर पैंतीस मिनट हो रहे हैं। तो चलिए कुछ ब्रेकफास्ट करते हैं और उसके बाद मेरा फेवरेट अभी बन रहा है चिकन, तो चिकन और राइस खाएंगे क्योंकि नेपाल में आते ही ये सब का चिकन का मुझे फ्लेवर काफ़ी पसंद आता है, बहुत ही मज़ा आता है और काफ़ी दिनों के बाद आया हूँ तो खाऊंगा। तो उससे पहले चलते ब्रेकफास्ट करते हैं, कुछ फ्रेश हो गया हूँ। ये ब्रेकफास्ट में चिकन सॉसेस बन रहा है, वो बना रही है चिकन सॉसेस, तो यही करेंगे ब्रेकफास्ट। और इधर चिकन भी मेरा बन रहा है, मेरा फेवरेट राइस रेडी है। तो चलिए यही पहले ट्राई करते हैं चिकन सॉसेस। और गाइज यहाँ पे मेरा lunch chicken my favourite ready हो रहा है और चिकन राइस खाऊंगा, काफ़ी मज़ा आने वाला है। और ये ब्रेकफास्ट बन रहा है, चिकन सॉसेस फ्राई हो रहा है, तो अभी फ्राई होगा उसके बाद खाएंगे। लेकिन मुझे तो यही खाने का मन कर रहा है जल्दी से, तो मुझे लगता है मैं ब्रेकफास्ट भी जल्दी कर लूँगा और लंच भी जल्दी कर लूँगा। सो गाइज़ ये मेरा ब्रेकफास्ट रेडी हो गया है और ब्रेकफास्ट में आप देख सकते हैं चिकन सॉसेस और ये ब्राउन बटर और ये केचप और ये चिप्स। तो चलिए ब्रेकफास्ट करते हैं। और आज कहाँ कहाँ मैं जा रहा हूँ, कहाँ जाऊँगा वो भी आप वीडियो में बने रहिए, आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो चलिए ब्रेकफास्ट करते हैं। सो गाइज़ ये वही मिर्ची का पौधा है जो कि मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था, डल्ले खुरसानी, जो कि नेपाल में नेपाली में बोलते हैं डल्ले खुरसानी। डल्ले मतलब होता है बहुत ही छोटा, नाटा मोटा, तो वो वाला ये मिर्ची आपको जैसे मैं दिखा रहा हूँ, देखिए ये देखिए ये है और यही इसका पेड़ है, ये इसका काफ़ी अच्छा है और ये बहुत इतना छोटा है लेकिन इतना तीखा होता है कि आप ये पूरा का पूरा खा नहीं पाएंगे और यही रीज़न इसको डल्ले खुरसानी बोलते हैं। देखिए सो गाइज़ अभी मैं ITAHARI का जो बस स्टैंड है वहाँ पे हूँ। आप ये देख सकते हैं ये ITAHARI का बस स्टैंड है और अभी साढ़े पाँच बजे मेरा बस है। मैं ITAHARI से अभी बुटौल जाऊँगा, बुटौल जो कि पश्चिम पड़ता है, तो <clears throat> यहाँ से अभी मैं बुटौल जाऊँगा ITAHARI से। तकरीबन रात भर का सफ़र होगा। आ, मैं वही यहाँ से साढ़े पाँच बजे बस है, अभी करीबन पाँच बज के पंद्रह मिनट हो रहे हैं और टिकट मेरा लेना हो गया है।
और ये रहा इटहरी। अब यहाँ से चलेंगे हम लोग बुटौल। तो सो गाइस सीन ये है कि पहले आ, मेरा बस साढ़े पाँच बजे था, तो वो बस में कुछ प्रॉब्लम की वजह से वो बस नहीं जा रहा है। तो उसके बाद एसी बस है तो उसमें चार सौ रुपये और ऐड हुए हैं, तो पंद्रह सौ रुपये था, अभी उन्नीस सौ रुपये देख सकते हैं आप यहाँ पे। तो मैं भी इटहरी से बुटौल जा रहा हूँ और तकरीबन साढ़े चार सौ से पाँच सौ किलोमीटर है ये, तो पूरी रात का सफ़र होगा। तो चलिए अभी बस आता है, फिर बस का कंडीशन आपको दिखाते हैं कैसा है, और मिलते हैं बस में आपको। तो गाइज़ ये देखिए ये बस आ गया है जो कि इटहरी से बुटौल मैं इसमें ही जाने वाला हूँ, मेघा एयर बस। और इसका अंदर का कंडीशन मैं आपको दिखाता हूँ कैसा है। तो चलिए अंदर देखते हैं। एसी है फुली, अभी लाइट्स ऑन नहीं है तो ये देख सकते हैं काफ़ी लंबा बस है। और ये रहा मेरा सीट। चलिए चलते हैं और बातें रास्ते में करते हैं। सो गाइस अभी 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 इवनिंग के छः बजकर पचपन मिनट हो रहे हैं, यानी कि सात बजने में दस मिनट बाकी है, नेपाल का टाइम है। तो अभी इटहरी से बस छूट चुकी है, देखते हैं पहला स्टॉपेज कहाँ पर होता है। तो ये अब इटहरी से इटहरी बस स्टैंड से हम लोग बाहर जाते हुए बुटौल के रास्ते देखते हैं कौन सा कौन सा। तो ये इटहरी का घाट बटनी, अगर आप लोगों ने आ, मेरा पिछला वीडियो देखा होगा तो मैं यहाँ पे कल आया था, उसका डिटेल्स मैंने आप लोगों को बताया था। और अब ये इटहरी से बुटौल के रास्ते बस लग चुकी है। सो गाइज़ अभी रात के आठ बजकर तेईस मिनट हो रहे हैं और अभी अभी मैं मतलब ज़्यादा तो रनिंग नहीं हुआ है गाड़ी। और अभी हम लोगों ने कोसी नदी क्रॉस करके लगभग कोसी नदी से और भी पाँच छः किलोमीटर आगे आए हुए हैं और अभी भी पहाड़ी रास्ता स्टार्ट नहीं हुआ है। तो यहाँ पे अभी फर्स्ट इन लोगों ने यहाँ पे स्टॉपेज किया है कुछ यही चाय पानी नाश्ता के लिए, तो देखते हैं उसके बाद। और यहाँ पे पेड़ा बहुत ही फेमस होता है, वो मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि यहाँ पे पेड़ा काफ़ी फेमस रहता है। और ये वही बस है जिसमें मैं अभी आया हूँ। चलिए। और जैसा कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे पेड़ा बन रहा है। ये इटहरी से कितना दूर है? इटहरी से भी ये कितना किलोमीटर है? ये ये जगह का क्या नाम है? ये प्लेस का क्या नाम है? जगह, हाँ ये जगह का नाम। ओके, फिफ्टी किलोमीटर है इटहरी से। और देख सकते हैं यहाँ पे पेड़ा काफ़ी फेमस है, कोसेली प्लेस का नाम है।
तो गाइस अभी रात के ग्यारह बजकर पंद्रह मिनट हो रहे हैं और अभी लालगढ़ में पहुंच गए हैं और तकरीबन हाफ हाफ पहुंच गए हैं। और यहाँ पे अभी डिनर के लिए गाड़ी रुकी हुई है। तो आप देख सकते हैं ये है यहाँ पे होटल है और अभी ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है, <clears throat> ग्यारह बजकर पंद्रह मिनट हो रहे हैं। तो देखते हैं सुबह मॉर्निंग कब तक पहुँचते हैं। सो वीडियो में बने रहिए गाइस, देखते हैं मॉर्निंग कितना देर होगा। अभी तक तो गाड़ी ठीक ही चलते आ रहा है क्योंकि रास्ता उतना अच्छा नहीं है तो गाड़ी उतना स्पीड नहीं चल पा रहा है। और अभी पहाड़ी रास्ता स्टार्ट नहीं हुआ है, तब थोड़ा गाड़ी और भी स्लो हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं फिर।